जय हिंद साथियों, आपसे ग्रेट welcome है Army Tayari dot in YouTube channel पर। SSC GD 2021 का यहाँ पर जितना भी फॉर्म भरना था वो सारा फॉर्म भरा चुका है, क्योंकि इसकी जो लास्ट डेट है वो यहाँ पर समाप्त हो चुकी है। लेकिन अब जितने भी बच्चे हैं उनको यहाँ पर बेसब्री से इंतजार है कि उनका Admit Card कब आएगा, कब उनका परीक्षा यानी कि जो एग्जामिनेशन है जो कि ऑनलाइन होने वाला है वो कब तक कराया जा सकता है। तो इसके रिगार्डिंग मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। उससे पहले आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा के रखें और Whatsapp Group को ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अगर आप 2011 से लेकर 2018 तक का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं SSC GD का, या फिर फ्री में यहाँ पर प्रैक्टिस सेट पेपर चाहते हैं, तो ये सारा कुछ आप डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में। बिल्कुल लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। चलिए तो बात करते हैं यहाँ पर SSC GD जो दो, 2021 वाली यानी 2021 की जो आई है, इसमें यहाँ पर एग्जामिनेशन यानी कि कब तक होगा और Admit Card कब तक आ सकता है। वैसे इस पे रिगार्डिंग तो मैं आपको वीडियोस दिया ही हूँ, लेकिन बहुत सारे बच्चे चैनल पर नए जुड़ते तो उनको इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाता। तो यहाँ पर अगर आप एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे तो यहाँ पर इसकी कोई संपूर्ण जानकारी आपको नहीं मिलेगी। एक एग्जाम कैलेंडर उन्होंने जारी किया था, लेकिन वो भी यहाँ पर जो है पुराना हो चुका है क्योंकि उस डेट पर वैकेंसी आई नहीं थी। लेकिन फिर भी यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो उस अगर कैलेंडर के हिसाब से अगर आप चलोगे तो यहाँ पर एसएससी ये कहती है कि आपका जब भी फॉर्म एंड होगा, जब भी आप फॉर्म भरना जो डेट लास्ट होता है उसके तीन महीने के अंदर आपकी जो एग्जामिनेशन है उसको यहाँ पर करा ली जाएगी। यानी कि जो तीसरा महीना है उस उस वाले महीने में आपका एग्जामिनेशन हो जाएगा। और एसएससी का ये रूल है कि जब भी एग्जामिनेशन होती है उसके 20 से 30 दिनों पहले आपको जो है आपका Admit Card कह सकते हैं जारी कर दिया जाता है ऑनलाइन एसएससी की वेबसाइट पर, जहां से आप इसे डाउनलोड कर पाते हैं। तो अगर आप इस अनुसार चलोगे तो यहां पर SSC GD का एग्जामिनेशन जो है सितंबर में और अक्टूबर में नहीं होकर के नवंबर के महीने में कराया जा सकता है, जिसकी संभावना यहाँ पर 99% है। या फिर नवंबर और दिसंबर के महीने को जोड़ करके भी कराया जा सकता है, क्योंकि बहुत लंबा एग्जामिनेशन चलता है, क्योंकि बहुत सारे लोग फॉर्म भरते हैं। तो यहाँ पर नवंबर में शुरू होकर के दिसंबर तक आपका एग्जामिनेशन को ले जाया जा सकता है, ये भी यहाँ पर कराया जा सकता है। तो वो अलग-अलग दिन अलग-अलग लोगों का होता है, किसी का नवंबर में पड़ सकता है, किसी का दिसंबर में। तो ये मोस्ट प्रोबेबली चांस बनता है। मान लेते हैं कि अगर आपका एग्जामिनेशन का डेट नवंबर में आ जाता है, चाहे वो कोई सा भी डेट हो, तो आपको उसके 20 से 25 दिन पहले या फिर 20 से 30 दिन पहले आपका Admit Card भी जारी कर दिया जाएगा। यानी कि अक्टूबर का जो महीना होगा, अक्टूबर का एंड वाला जो कह सकते हैं लास्ट वाला जो महीने का जो समय होगा, उस समय आपका रिजल्ट, आपका जो Admit Card है वो आपको जारी कर दिया जाएगा। यानी कि यहाँ पर मोटा मोटी ये समझ सकते हैं कि अक्टूबर के महीने में आपका Admit Card आएगा, नवंबर के महीने में आपका एग्जामिनेशन हो जाएगा, जिसकी संभावना यहाँ पर सभी लोग जता रहे हैं। और यही यहाँ पर एसएससी भी कही थी जब पिछले बार यहाँ पर नोटिफिकेशन निकाल रही थी, तो उसी के संभावना के तहत यहाँ पर आपका एग्जाम परीक्षा में हंड्रेड परसेंट सफलता के लिए आप अपनी तैयारी चक्षु पब्लिकेशन की बुक से कर सकते हैं।
SSC GD
इनकी SAMANYA HINDI की ये बुक आती है जो कि सभी परीक्षा प्रतियोगिता हो या फिर SSC GD हो, सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी है। और इसमें आपको प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन है वो भी इसी बुक के अंदर मिल जाते हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर इनकी जो जितनी भी Hindi की जितनी भी सिलेबस है वो सारा एक ही बुक के अंदर कवर हो जाता है, चाहे वो SAMANYA HINDI हो, आपका जो जितना भी संज्ञा सर्वनाम हो, तो सारा कुछ इसी के अंदर कवर हो जाता है एक ही बुक के अंदर। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसमें जो है आपको सारा कुछ डिटेल वाइज सारा कुछ यहाँ पर जो समझाया गया है। तो आपको पूरा सिलेबस मिलेगा, पूरा चैप्टर्स मिलेंगे, सारे का एमसीक्यू क्वेश्चंस भी मिल जाएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी इसी के अंदर मिलेंगे आपको। और जो एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे उनके डिटेल वाइज सॉल्यूशंस भी आपको इसी के अंदर मिल जाएंगे, तो आप अपनी इससे तैयारी कर सकते हैं। इसके अलावा इनकी, अ, तीन और भी बुक आती है, SSC GD CONSTABLE की प्रीवियस ईयर, कंप्लीट गाइड और यहाँ पर प्रैक्टिस सेट पेपर। आप इनसे भी अपनी तैयारी कर सकते हैं। सारे का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे चेकआउट कर सकते हैं।